नमस्कार दोस्तों मैं उसने पांडे स्वागा थाब सबके एक नए वीडियो में तो पिछले दिनों क्या हुआ था कि एन एकडेमी की एक टीचर थे करन सागवान उनको बाहर कर दिया गया था और उसके बाद में उनकी जो नोट्स थी वो बरबाद हो गए क्योंकि उसकी एकड़ाम के लिए उन्होंने प्रिपेर किया था तो इस वज़ा से उनका इस प्रेस्पेक्टिप से भी बोलना था तो इस वज़ा से आधी आधी वीडियो दिखाई जा रही हो बेसली सोसल मीडिया पर ढूड़ना बड़ा मुस्किल हो राए गुरी वीडियो लेकिन ऐसा है कि मैं वह रेफ्रेंस यह दे रहे थे कि मैंने भी बहुत सारी नोट्स बनाई थी लेकिन उसके बाद में वह सब बरबाद हो गया लेकिन आपका होगे कि करण सागवान तो कर गए हैं उनको हर्दिक बढ़ाया देता हूं उनके कहने के मतलब था कि यह मैंड मिशन है यानि इसमें इंसान भेजे गए हैं यह नोलेज थी उनको चंद्रियान के बारे में उनको सलाम करता हूं और हमारा देश एक कदम और साइन्स में स्पेस रिसर्च के अंदर आगे बढ़ा उसकी सभी देशवासियों को बहुत बढ़ाई देता हूं जो बिहार के सियम है नितिश कुमार उनको बिल्कुल मालूम ही नहीं था चंद्यान के बारे में वहाँ पे इस तरह से मैनेज गया उनकी मंत्रियों ने कि देखके ही असी आती है इस तरह का सियम एगजस्ट कर सकता है इस दुनिया में यह बहुत अजीब बात है कि जिसको एक बहुत बड़े प्रोग्राम जो नेशनल मीडिया में चाया रहता हो जो विस घंटा उसके बारे में उसको बिल्कुल पता नहीं है ममता बैनर जी ने ये कहा था कि देखो राकेश रोसन ने बातचीज जबकरी तहिंद्रा गांदेजी से तो कहा था कि कि दुनिया में सारे जहां से अच्छा है हमारा हिंदोस्तान ये ऐसा दिख रहा है हमें इस पेश से बहुत सारे नेतर है कुछ नेतर बीजेपी के हैं इवें दुकी अर्विन केजरिवाल भी 2020 में बहुत सारे बयान दे चुके थे कोबिट-19 के वेक्सिन के वारे में कि उसका फार्मूला ये कर देना चाहिए वो कर देना चाहिए जबकि उनसे ये बात इस्पेट नहीं की जा सकते है क्योंकि वो ओल्रेटी बहुत पढ़े लिखे इंसानों में से आते हैं केंद्र सरकार इन दोनों कमपनियों से वेक्सिन बनाने का फार्मूला ले ले और उन सभी कमपनियों को दे दे जो सुरक्षित तरीके से वेक्सिन बना सकती हैं देखे हम तो भारत के उन बेग्यानिकों को धन्यबाद देता हूं कि दिन प्रत दिन रिशार्च करके एक नई खोज कर रहे हैं जो चंद्रयान त्री की बात आप करने हैं इसके लिए हम उनको बधाई देते हैं कल सब फुसल उधर्ती पर आने का जो टाइम है आने के बाद उसका स्वागत पुरे देश को करना चाहिए और असल नोलेज होना अलग बात है और दूसरी बात आप लोग ऐसे नेता को चुलोगे जिस तरह के नेता इस वीडियो में देख रहे हैं आपको जो चंद्यान के बारे में इस तरह से बाते बोल रहे हैं अगर आप चूच करोगे तो आपको बढ़ाई या बट मुझे लोने नोर्स बनाए थी उनके एक्जाम में काम नहीं आई यह बात बोल रहे था है मुझे एसा लग तक ना अगली बार जब भी अपना वोट दो किसी पड़े लिखे इन्सान को अपना वोट देना कि यह सब कुछ दुबारा जीवन में ना जहिलना पड़े ठीक है चलो ठीक है नेक्स टाइम ध्यान रखिएगा ऐसे इंसान को चुने जो पड़ा लिखा हो ठीक है जो समझ सकें चीजों को सिर्फ ऐसे इंसान को ना चुने जिनको सिर्फ बदलना आता हो नाम चेंज करना आता हो तो make your decision properly है ना टार नेक्स ट्डार लिखिशंब को